यह Vimla का घर है। Vimla अपने पति भोला के साथ घर के आंगन में खड़ी हुई है। वैसे तो Vimla का घर कच्चा है, परंतु Vimla ने अपने घर को बहुत सुंदर तरीके से पेड़ पौधों से सजा रखा है। उसने अपने घर के आंगन में तरह तरह के फूल और पेड़ पौधे उगा रखे हैं। Vimla के घर का आंगन देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तरह तरह के रंग बिरंगे फूलों से सजा हुआ Vimla का आंगन इतना ज़्यादा सुंदर है कि एक मोर ने Vimla के घर में ही रहना शुरू कर दिया है। Vimla के घर जो भी आता है वह Vimla के घर की तारीफ किए बिना रुक नहीं पाता। बहुत सुंदर सुंदर फूल Vimla के आंगन में खिले हैं। मुझे अपने घर को मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर बनाना होगा। सुनिए जी, क्या आज आप खेतों से घास ले आएंगे पशुओं के लिए? आज मुझे बहुत ज़्यादा काम है। पहले मुझे खेतों से पानी लेकर आना है, कुआं बड़ी दूर है।
हाँ हाँ, मैं ले आऊँगा। हे भगवान, सारे काम मुझे ही करने होंगे। उधर फसल पककर तैयार है, कुछ ही दिनों में गेहूं की कटाई भी शुरू हो जाएगी। इधर यह Vimla है कि मुझे काम पे काम बताती रहती है।
इधर पशु भूखे हो गए हैं और वो जोर जोर से बोल रहे हैं।
अरे चुप हो जाओ नीलू, चुप हो जाओ, शोर ना करो, मैं जा रहा हूँ खेतों में। अरे हीरा, तू भी बड़ा शोर करता है भाई, इतना ना बोल तू, मैं तेरे लिए घास लेकर आ रहा हूँ। मुझे अपने खेतों में जाना होगा, वहाँ से हरे भरे चने की फसल उगी हुई है, वही काट कर ले आऊँगा। कितना सुंदर है मेरा गांव। एक बार घर से बाहर निकलो तो मन ही नहीं करता घर की तरफ जाने का। रंग बिरंगे फूलों से सजा हुआ है मेरा गांव चारों ओर से। हरे भरे खेतों में पक्षियों की चहचहाहट कितनी अच्छी लग रही है। कितना सुंदर लग रहा है मेरा गांव। देखो, जो इस गांव में आ जाए वापस तो जा ही नहीं पाता।
मैं ऐसा करती हूँ, माँ जी को कहती हूँ कि मैं पानी लेने जा रही हूँ, काम बहुत ज़्यादा है। माँ जी, माँ जी, कहाँ हैं आप? लगता है माँ जी घर के पीछे वाले आंगन में गई हैं। मैं जल्दी से पानी ले आती हूँ। सोना, मैं पानी लेने जा रही हूँ। ऐसा कहकर Vimla पानी लेने के लिए चल पड़ती है। मुझे जल्दी जल्दी जाना होगा, हमारा कुआं भी तो बहुत दूर खेतों में है। राधा भी घर पर नहीं है, वह पशुओं के लिए घास लेने गई है। मुझे अकेले ही जाना होगा। पहले तो नंदिनी बहन के साथ चली जाती थी मैं। नंदिनी बहन तो अब अपने ससुराल चली गई। अब तो मुझे अकेले ही जाना होगा। चल Vimla, जल्दी चल, कुआं बड़ी दूर है। बड़ा लंबा रास्ता तय करके जाना होता है हमें कुएं पर। धूप भी बहुत हो गई है, मुझे जरा तेज कदमों से चलना चाहिए।
अरे वाह, कुएं के पास तो बहुत ज़्यादा सुंदर फूल खिले हुए हैं। मैं कुछ पौधे अपने साथ घर ले जाऊंगी और अपने घर के आंगन में उगा दूंगी। कितने सुंदर लग रहे हैं रंग बिरंगे फूल। मैं कुएं पर पहुंच गई। इधर भोला खेतों से घास लेने के लिए चला जा रहा है।
जल्दी चल भोला, जल्दी चल, पहले पशुओं को घास डालकर आऊँगा, फिर दोबारा खेतों में आना होगा। अब फसल की रखवाली करनी होती है। पकी पकाई फसल को नील गाय बर्बाद ना कर दें। मुझे जरा तेज कदमों से जाना होगा। मैं सबसे पहले घास लेकर आता हूँ। अरे घास ठीक नहीं है, मैं ऐसा करता हूँ हरे भरे चने ही काट कर ले आता हूँ। पशु बड़े खुश होकर खाते हैं हरे भरे चने। अरे मैं तो चलते चलते थक ही गया, अभी कुछ दूर और जाना होगा मुझे। खेत बड़ी दूर है हमारा। शुक्र है खेत तक पहुंच गया। अब मैं जल्दी जल्दी चने काट लेता हूँ। ढेर सारे चने काट कर ले जाऊंगा मैं। हाँ, इतने बहुत हैं, अब मैं इन्हें अच्छे से बांध लेता हूँ। अरे मुझे रस्सी ढूंढनी पड़ेगी भाई। हाँ, रस्सी भी मिल गई, मैंने चने को बांध लिया। अब मैं जल्दी जल्दी घर की तरफ जाता हूँ। पशु बहुत भूखे हो गए हैं। हरे भरे चने देखकर हीरा और नीलू खुश हो जाएंगे। मैं जल्दी जल्दी जाता हूँ। अरे मैं तो थक गया, मेरे तो पैर ही दुखने लग गए चलते चलते। अब मुझसे और ना चला जाएगा। सूरज भी तो सर पर चढ़ आया है, बड़ी गर्मी हो गई है। जाने फसल की कटाई कैसे हो पाएगी इस साल। अब तो गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। किसी छायादार वृक्ष के नीचे बैठकर थोड़ा विश्राम करना होगा मुझे, तभी आगे चल पाऊंगा। मैं तो बहुत ज़्यादा थक गया। हाँ, यह पेड़ सही है, मैं यह घास की गठरी यहाँ पटक देता हूँ। अब मैं उस छायादार पेड़ के नीचे बैठ जाता हूँ। वहाँ कितनी अच्छी ठंडी हवा चल रही है।
ऐसा कहकर भोला एक हरे भरे पेड़ के नीचे बैठ जाता है। दादी माँ, मैं कुछ मेथी के पत्ते तोड़ लेती हूँ। आज शाम को मुझे मेथी के पराठे खाने हैं, मेरा बड़ा मन है। हाँ हाँ सोना, तुम थोड़ी सी मेथी तोड़ लो, शाम को हम मेथी के पराठे ही बनवाएंगे तुम्हारी माँ से। यहाँ कुछ जंगली घास उगाई है, मैं उसे साफ कर देती हूँ। पेड़ों की पत्तियाँ गिर गई हैं मेथी के पौधों में, इसे अच्छे से साफ करना होगा। अगर पेड़ पौधों का रख रखाव ना किया जाए तो पौधे नष्ट हो जाते हैं। तुम्हारी माँ बेचारी पूरा दिन काम में लगी रहती है, उसे फुर्सत कहाँ मिलती है यह सब करने की। इसलिए हमें तुम्हारी माँ का हाथ बटाना होगा। अरे देखो कितने पत्ते गिर गए हैं पेड़ों से टूट टूट कर। मेथी के पौधे तो बड़े अच्छे उगे हैं। मेथी के पराठे तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं।
इधर भोला पेड़ के नीचे बैठा हुआ है।
मैं बहुत देर से बैठा हूँ, मेरी थकान भी कुछ कम हो गई है। अब मुझे चलना चाहिए, पशु भूखे हैं और मेरी राह देख रहा होगा मेरा हीरा। नीलू भी तो जब से बोले जा रही थी भूख के कारण। अब मैं अपनी गठरी फिर से उठा लेता हूँ, कुछ तेज कदमों से चलता हूँ, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी। शुक्र है मैं घर पहुँच तो गया। अरे चुप हो जाओ नीलू, इतना शोर क्यों कर रही हो तुम? मैं ले आया हूँ तुम्हारे लिए हरे भरे चने, खा लो तुम दोनों।
ऐसा कहकर वह जमीन पर चने की गठरी को पटक देता है। हीरा और नीलू बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं।
हाँ हाँ, मैं ला रहा हूँ तुम्हारे लिए हरे भरे चने, रुको तो सही। हे भगवान, ये तो मेरी सुनते ही नहीं है, जब से शोर किए जा रहे हैं। मैं यह चने की गठरी खोलकर पशुओं के आगे डाल देता हूँ। लो भाई हीरा, यह लो नीलू, खाओ हरे भरे चने। अब मुझे फिर से खेतों में जाना होगा। जी भर के खाना हरे भरे चने, तुम्हें बहुत पसंद है प्यारी नीलू। अच्छा भाई हीरा, अब मैं खेतों में जाता हूँ।
नीलू बहुत खुश हो जाती है और वह दौड़ी दौड़ी चने के पास आती है और जल्दी जल्दी हरे भरे चने खाने लगती है। हीरा भी दौड़ता हुआ चने के पास आता है और जल्दी जल्दी चने खाने लग जाता है। इधर Vimla कुछ देर से कुएं के पास खड़ी हुई है। कितने सुंदर पेड़ पौधे हैं, मैं जाकर देखती हूँ। देखो वह गुलाबी रंग के फूल, कितनी अच्छी महक आ रही है। मैं पास जाकर देखती हूँ, कितने सुंदर फूल हैं। हमारा गांव बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। अरे देखो तो कितने सुंदर लग रहे हैं ये गुलाबी रंग के फूल। गोरी के बापू को कहूँगी कि घर के आंगन में लगा दे ऐसे गुलाबी रंग के फूल। कितनी अच्छी महक है, सारा वातावरण महक रहा है इन फूलों से तो। अब मेरे पास ज़्यादा समय ना है। Vimla कुएं से पानी भरकर घर की तरफ चल पड़ती है। यहाँ तो बहुत अच्छी मिट्टी है, घर को लीप पोत कर बहुत सुंदर बना दूंगी मैं। जरा तेज कदमों से चलती हूँ, मटका बड़ा भारी है। राधा बहन भी खेतों में गई हुई हैं, उनकी फसल भी पककर तैयार हो गई है। उन्होंने तो कटाई पहले से ही शुरू कर दी है। हमारी फसल में अभी थोड़ा समय लगेगा, तब तक मैं अपने घर की अच्छे से मरम्मत कर लेती हूँ। मैं घर पहुँच गई, मटका बहुत ज़्यादा भारी है, मैं इसे यहाँ रख देती हूँ।
अरे यह क्या, गोरी के बापू मुझे आवाज़ लगा रहे हैं। क्या हुआ जी? अभी आती हूँ मैं। क्या कह रहे हैं आप? मैं तो कुएं से पानी लेने गई हुई थी।
अरे जल्दी आओ विमला, मैं कह रहा हूँ कि मैं खेतों में जा रहा हूँ, घर का ख्याल रखना तुम। मैं कब से राह देख रहा हूँ तुम्हारी, माँ भी दिखाई नहीं दे रही, माँ कहाँ है और सोना कहाँ है? हे भगवान, ये जाने कहाँ खेलती रहती हैं गोरी सोना।
अजी सोना तो माँ के साथ घर के पीछे वाले आंगन से मेथी के पौधे लेने गई है और गोरी अपनी काकी के साथ गई है खेतों वाले घर में।
अच्छा विमला, मैं जाता हूँ खेतों में, मुझे फसल की रखवाली करनी है, कुछ दिन बाद हम फसल की कटाई शुरू कर देंगे।
ऐसा कहकर भोला खेतों की तरफ चला जाता है। मैं जाकर देखती हूँ माँ जी और सोना क्या कर रही हैं। माँ माँ हम मेथी तोड़ रहे हैं। हाँ हाँ विमला, हमने मेथी के पौधों से जंगली घास हटा दी। धन्यवाद माँ जी। तुम ऐसा करना, आज शाम को मेथी के पराठे बना देना सबके लिए। हमने मेथी तोड़कर रख दी है। यहाँ कुछ जंगली पौधे और हैं, मैं उन्हें भी हटा दूँ। ठीक है माँ जी, मैं खेतों से मिट्टी लेने जा रही हूँ। खेतों से आने के बाद मैं घर को लीप दूंगी और फिर सबके लिए गर्मा गर्म मेथी के पराठे भी बना दूंगी। यह बर्तन उठाकर ले जाती हूँ। इसमें ढेर सारी मिट्टी लेकर आऊँगी मैं खेतों से। बहुत ज़्यादा मिट्टी की आवश्यकता है मुझे, पूरे घर की मरम्मत करनी है अच्छे से। फिर हम फसल की कटाई में व्यस्त हो जाएंगे तो घर की मरम्मत करने का समय ही ना लगेगा। मैं जल्दी जल्दी जाती हूँ खेतों की तरफ। खेत बड़ी दूर जो हैं, वहाँ बहुत अच्छी चिकनी मिट्टी मिलती है। मौसम का भी कुछ नहीं पता कि कब बारिश शुरू हो जाए। पिछले साल तो बारिश और आंधी में हमारा घर ही टूट गया था, परंतु अब की बार मैं अपने घर की अच्छे से मरम्मत कर लूँगी। मैं जल्दी जल्दी इस बर्तन को मिट्टी से भर लेती हूँ। विमला जल्दी जल्दी बर्तन में मिट्टी को भर लेती है। मैंने मिट्टी से बर्तन को भर लिया। अब मैं उठाकर घर की तरफ जाती हूँ। विमला तेज कदमों से घर की तरफ जाती है। मैं मिट्टी ले आई। यह मिट्टी का बर्तन यहाँ आंगन में रख देती हूँ। अब यह मिट्टी मैं ज़मीन पर डाल देती हूँ। फिर इसमें थोड़ा पानी मिलाना होगा मुझे। मैं तो बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। यह मिट्टी यहाँ ज़मीन पर डालनी होगी मुझे। अब इसे अच्छे से फैला लेती हूँ। अब इसमें पानी डाल देती हूँ। वह रही पानी की बाल्टी, मैं उठाकर लाती हूँ। ऐसा कहकर विमला पानी से भरी बाल्टी उठाकर लाती है और मिट्टी में पानी डाल देती है।
अब इसे अच्छे से मिला देती हूँ मैं। मिट्टी को मैंने अच्छे से मिला दिया है। मुझे अपना चूल्हा भी लीपना होगा। ऐसा कहकर Vimla अपने चूल्हे को लीपने लग जाती है।
मैं जल्दी से चूल्हा और घर अच्छे से लीप कर सुंदर बना लेती हूँ। उसके बाद मुझे सबके लिए खाना बनाना है। Vimla पूरा दिन कड़ी मेहनत करती है और अपने घर और चूल्हे को लीप कर बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना देती है। मैंने चूल्हा लीप दिया है और घर को भी अच्छे से लीप पोत कर मैंने सुंदर कर दिया। मेरा घर कितना सुंदर लग रहा है। माँ जी और सोना सारा दिन मेहनत करके थक गई हैं। वे दोनों घर के अंदर आराम कर रही हैं। मैं अब सबके लिए खाना बनाऊंगी। गोरी ताऊ जी के घर गई हुई है, वह भी सुषमा के साथ आती ही होगी। मुझे सबके लिए मेथी के गर्मा-गर्म पराठे बनाने हैं। साथ में मैं स्वादिष्ट आलू की सब्जी भी बनाऊंगी। मेरा घर बहुत सुंदर लग रहा है। अब मैं जल्दी से खाना बनाने की तैयारी करती हूँ। दोस्तों, इसके बाद कहानी में क्या होगा यह सब जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारा चैनल। आप सब भी Vimla के हाथ के मेथी के पराठे खाने जरूर आना। धन्यवाद दोस्तों।